हेलो एवरीवन, मैं VISHAL MAHAJAN आज आपको बताने वाला हूं कि आप अगर एवरेज स्टूडेंट है और आपका सपना है कि टॉपर बनना, 95% से ज्यादा मार्क्स लेना, तो आपके दिमाग में हमेशा यह बात आती है कि यार टॉपर ऐसा कौन सा काम करता है जो मैं नहीं कर पाता। मैं भी पढ़ता हूं, मैं भी टाइम लगाता हूं, लेकिन उसके मार्क्स ज्यादा आते हैं। अगर आपने देखा भी होगा कि बहुत सारे ऐसे टॉपर्स आपके आसपास होंगे जो आपको लगता होगा कि ये तो हर टाइम यार मस्ती करते हैं, मैं खेलने जाता हूं तो ये भी खेल रहा होता है। कभी कभार तो ऐसे भी होते हैं जो उनके पहले खेल रहे होते हैं और उनके बाद घर जाते हैं, लेकिन फिर भी वो टॉप करते हैं। लेकिन हम एक एवरेज स्टूडेंट 70, 80, 90 के बिटवीन ही झूलते रहते हैं। तो ऐसा कौन सा काम करते हैं, इस वीडियो में मैं सारी की सारी बातें डिस्कस करने वाला हूं। सबसे इंपॉर्टेंट बात जो यहां पे हम डिस्कस करने वाले हैं, अगर आप देखो तो when I study for 5 minute straight without checking my phone, तो भाई साहब दीदी ने इतने सारे अवार्ड ले लिए। सच्ची अच्छी बताना, आपके साथ भी ऐसा नहीं होता कि आप भी 15 मिनट 5 मिनट भी बिना फोन के पढ़ाई नहीं कर पाते? जैसे ही पढ़ने बैठते हैं, टू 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 टू, किसका मैसेज आया, इसने मेरी डीपी लाइक नहीं करी, मैंने इसकी डीपी लाइक करी थी, ओहो इसने तो उसकी डीपी लाइक कर दी, कुछ तो गड़बड़ है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जिंदगी में छोटे-छोटे टारगेट बनाओ। ये जो फोन डिस्ट्रैक्शन है जो आपसे पढ़ते हुए छूटता नहीं है, तो छोटे-छोटे टारगेट बनाओ यार। पढ़ाई के साथ-साथ ये भी एक टारगेट होना चाहिए कि आज मैं पढ़ने बैठ रहा हूं तो 15 मिनट तक फोन नहीं देखूंगा, कुछ भी हो जाए सिर्फ पढ़ाई करूंगा, फोन की तरफ नहीं जाऊंगा। बहुत मुश्किल होगा आपके लिए, पक्की बात बोल रहा हूं। सच्ची अच्छी बताना कमेंट बॉक्स में, क्या आपके साथ भी ऐसा होता है कि नहीं होता, आप फोन नहीं छोड़ पाते? पढ़ाई के लिए फोन यूज कर रहे हो अलग बात है, लेकिन डिस्ट्रैक्शन हो रही है उससे, वो कितने बच्चे ऐसे कमेंट में जरूर बताना मुझे कि आपके साथ भी ऐसा होता। तो यार छोटे टारगेट बनाओ, 15 मिनट का टारगेट बनाओ कि आज मैं पढ़ने बैठ रहा हूं, 15 मिनट तक या हाफ एन आवर तक फोन यूज नहीं करूंगा। और वो टारगेट अगर अचीव करते हो तो मेरे बेटा अपने आप को रिवॉर्ड्स भी देना सीखो, खुशी मनाओ उस चीज की, सेलिब्रेशन करो। कोई बाहर से नहीं आएगा सेलिब्रेट करने इस चीज को ना। आप किसी को बताओगे कि आज मैं हाफ एन आवर बैठा बिना फोन के, क्या कहा पागल है ये तो, इससे आधा घंटा फोन नहीं छूटता। और मम्मी को बता दोगे तो फिर तो तुम्हें पता ही है क्या होने वाला है। तो सेलिब्रेट करो। वो आती है ना एड, कुछ मीठा हो जाए, चाहे एक चॉकलेट खरीद के खा लेना, सेलिब्रेट जरूर करना इस बात को। छोटे छोटे टारगेट बनाओ। ये एक एग्जाम्पल था फोन का। आप पढ़ने बैठते हो, मैं 5 दिन में बुक खत्म करूंगा, मैं क्लास ट्वेल्थ में 95% मार्क्स लाऊंगा, टारगेट 95 का, 100% का, चैप्टर 2 खत्म नहीं किए, तो 100% 95% मार्क्स कैसे आएंगे, टॉपर कैसे बनोगे? तो आप छोटे छोटे टारगेट बनाओ यार। मैं चैप्टर 1 कंप्लीट करूंगा आज एनसीईआरटी से, ऐसा एक टारगेट बनाओ। चैप्टर छोड़ो, मैं एक्सरसाइज 1.1 खत्म करूंगा, एक्सरसाइज 5.1 खत्म करूंगा, एक्सरसाइज 5.3 खत्म करूंगा आज, विद एग्जांपल। छोटा सा टारगेट बनाओ। अगर आप लॉन्ग टाइम नहीं पढ़ सकते, आदत नहीं है आपके अंदर लगातार पढ़ने की, इससे क्या होगा, आप 20 मिनट पढ़े, आप 30 मिनट पढ़े, अब आपको आदत हो रही है, आज आप 30 मिनट पढ़े, आपने सेलिब्रेट किया, यस आज तो अपन हाफ एन आवर पढ़ा, आधा घंटा पढ़ा, भाई मजा आएगा। और जब हाफ एन आवर पढ़े, सेलिब्रेट किया, अगले दिन 35 मिनट्स कर दो, 40 मिनट्स कर दो, फिर सेलिब्रेट करो। तो अपने टारगेट को बढ़ाओ। और आपका टारगेट है अभी टर्म 1, फेब या मार्च के एग्जाम नहीं होने चाहिए, टर्म 1 टारगेट होना चाहिए। 6 चैप्टर अगर उसमें आ रहे हैं, 7 चैप्टर आ रहे हैं, तो पहले उसको टारगेट करो कि मुझे ये ये चैप्टर्स खत्म करने हैं। और 6 या 7 एक साथ टारगेट नहीं, चैप्टर वाइज छोटे छोटे टारगेट बनाओ, अचीव करो, सेलिब्रेट करो, बहुत मजा आएगा, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। और ये कैसे अचीव कर पाओगे? ये अचीव कर सकता है सिर्फ और सिर्फ आपको करा सकता है सेल्फ डिसिप्लिन। एग्जाम से एक रात पहले ऐसा होता है कि नहीं होता आपके साथ भी? ये जो लाला जी बैठे हैं अपना बोरिया बिस्तरा खोल के, ऐसे आप भी बैठ जाते हो ना, सारी बुक्स, मैथ्स का एग्जाम है, खोल के बैठे हैं, एनसीईआरटी खोल ली, अरे नहीं यार एग्जाम्पलर बहुत अच्छी बुक है, मेरे दोस्त ने बोली थी एग्जाम्पलर बहुत अच्छी है, एग्जाम्पलर खोल, नहीं यार वो टॉपर ने तो बोला था आरडी करना बहुत जरूरी है, आरडी खोल ली, नहीं यार उस सर की वीडियो मैंने देखी थी, उसमें तो उन्होंने बोला था कि प्रीवियस ईयर करने बहुत जरूरी होते हैं, नहीं यार सैंपल पेपर भी तो करने थे, सैंपल पेपर कर लेता हूं। तुम्हें पता ही नहीं है तुम पढ़ने बैठ रहे हो कि तुम्हें करना क्या है। सबसे पहले जब भी पढ़ने बैठे आप डिसाइड कर लो कि चैप्टर कौन सा पढ़ना है और कौन सी एक बुक लेके बैठो। कोई बुक है, कोई असाइनमेंट्स है, डीपीपी है, जो भी है एक होनी चाहिए आपके टेबल पे कि आज मैं इसमें से ये चीज खत्म करूंगा। आज मैं इंटीग्रेशन की 7.1 एंड 7.2 एक्सरसाइज खत्म करूंगा, कहां से? एनसीईआरटी से खत्म करूंगा। आज मैं असाइनमेंट खत्म करूंगा सर का जो मैंने दिया है, भैया ये असाइनमेंट खत्म करूंगा, 50 क्वेश्चन 100 क्वेश्चन है अगर असाइनमेंट में, तो आज मैं 20 क्वेश्चन खत्म करूंगा। उसमें से एक मटेरियल उस टाइम होना चाहिए आपके पास, नहीं तो ऐसा ही हाल होगा एग्जाम में समझ में नहीं आएगा कि पढ़ा क्या है छूटा क्या है।
और ये सारी चीजें कहां थी? सेल्फ डिसिप्लिन से। पहले अपने आप को बोलना पड़ेगा, ढीठ बनाना पड़ेगा, क्योंकि ऐसी हरकतें क्या ये बचपन से करते आ रहे हो, इतनी आसानी से नहीं जाएगी। तो अपने आप से सख्ती करनी पड़ेगी थोड़ी सी। सेल्फ डिसिप्लिन क्यों जरूरी है? क्योंकि कंसिस्टेंसी बहुत जरूरी है, रेगुलर पढ़ना बहुत जरूरी है। और रेगुलर पढ़ने के लिए क्या है, the power of self discipline क्या है? नो एक्सक्यूजेस, कोई एक्सक्यूज नहीं होना चाहिए आपके पास। जो सोच लिया है वो करना है। दुनिया इधर से उधर हो जाए, कोई बाबू सोना बोले, कुछ भी बोले, थाना थाया नहीं थाया, ना पूछना है ना जवाब देना है। एक्सक्यूज नहीं होना चाहिए आपके पास। अगर आपने सोचा है ना कि आज 7.1 खत्म होनी चाहिए, टर्म 1 आने वाला है, 6 चैप्टर है, तो 10 दिन 15 दिन का टारगेट ले रहा हूं, या एक महीने का अगस्त लास्ट तक मेरा टर्म 1 का सिलेबस कंप्लीट होना चाहिए, तो होना चाहिए। उसको छोटे-छोटे टारगेट्स में बनाओ और उसको फॉलो करो। बड़ा नहीं बोल रहा कि एक ही दिन में 6 चैप्टर, लेकिन सेल्फ डिसिप्लिन में तो आना पड़ेगा, नहीं तो जो मिल रहा है वो ही मिलेगा, उससे ज्यादा कुछ नहीं मिलेगा। अनुशासन और अभ्यास से ही आत्मविश्वास का जन्म होता है। जिसने भी बोला ना, बिल्कुल सही लाइन बोली है बेटा। जब तक मैं डिसिप्लिन में नहीं हूं और रेगुलर प्रैक्टिस नहीं कर रहा, तब तक कॉन्फिडेंस नहीं आएगा, और कॉन्फिडेंस नहीं आएगा तो मार्क्स नहीं आएंगे। सर पेपर छूट गया, आता तो था, जैसे ही पेपर देने जाता हूं ना सब भूल जाता हूं, क्योंकि कॉन्फिडेंस नहीं है। कॉन्फिडेंस इसलिए नहीं था क्योंकि कभी डिसिप्लिन में रही नहीं, कभी ज्यादा प्रैक्टिस करी नहीं, थोड़ी करी और इतनी सारी बुक से करी है कि तुम्हें यही नहीं पता कि तुम्हारा सिलेबस क्या है, तुम्हें कौन सा चैप्टर अच्छे से आता है, कौन सा टॉपिक आता है, नहीं आता, तुम्हें पता ही नहीं है। एनसीईआरटी कर ली, हटा दो, एग्जाम्पलर की एंट्री कर लो, एग्जाम्पलर कर लिया, हटा दो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की एंट्री कर लो। पता चल रहा है ना कि एनसीईआरटी हो गई, 2 क्वेश्चन एनसीईआरटी, 2 प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, 2 एग्जाम्पलर, 4 आर डी शर्मा, पता ही नहीं कौन सी बुक आती है और कौन सी नहीं आती है भाई। अब बार बार एक बुक का नाम लिया जा रहा है। हाउ शुड यू प्रिपेयर, तुम्हें किससे प्रिपेयर करना चाहिए? देखिए भाई, सबसे पहले मैथ्स के अंदर, बाकी सब्जेक्ट्स के अंदर भी ज़्यादातर सब्जेक्ट्स, कुछ ही सब्जेक्ट्स होंगे जिसमें एनसीईआरटी बहुत अच्छी नहीं है, लेकिन अगर बोर्ड एग्जाम दे रहे हो तो आपके लिए एनसीईआरटी एक्सरसाइज और एग्जाम्पल्स बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। लेकिन उससे पहले जरूरी है आपको अपना सिलेबस पता होना कि आपके पास पुरानी बुक है तो क्या डिलीट है और क्या डिलीट नहीं है, ये बहुत जरूरी है। तो एनसीईआरटी के सारे क्वेश्चंस, एक्सरसाइज के और एग्जांपल्स आपको टिप्स में आने चाहिए।
प्लस असाइनमेंट्स। असाइनमेंट्स कौन से? मैं अपने Telegram Group में आपको असाइनमेंट्स देता रहता हूं हर चैप्टर के, उसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी आपको आने वाले टाइम पे मिल जाएंगे, आपको सैंपल पेपर भी फ्री मिल जाएंगे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हर एक चैप्टर के असाइनमेंट मिलेंगे विद सॉल्यूशंस मिलेंगे कि आप आंसर भी चेक कर सकते हो और कौन सा स्टेप कहाँ गलत किया वो भी वेरीफाई कर पाओगे। हर चीज के असाइनमेंट्स आपको मिल जाएंगे हर चैप्टर के, प्लस प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी मैं दे दूंगा। अगर आप ये तीन चीजें भी कर लेते हो, एग्जाम्पलर नहीं भी करोगे चलेगा सर, सच्ची बिल्कुल हंड्रेड टेन परसेंट। एग्जाम्पलर के जितने क्वेश्चंस हो गए असाइनमेंट्स और पीवी पीवाईक्यूज में आपको ऑलरेडी मिल जाएंगे, जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जितने अच्छे क्वेश्चन, जितने सिलेबस में होंगे। अब ऐसा क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि एग्जाम्पलर के अंदर आप करने बैठते हो तो आपको पता है बहुत सारे सिलेबस एनसीईआरटी से डिलीट हो गया जो कि एग्जाम्पलर से नहीं हुआ है, तो आपको दिक्कत आती है। आप चैप्टर वन देखो, चैप्टर टू देखो, चैप्टर फोर देखो, इतना सिलेबस है जो डिलीट हो चुका है लेकिन एग्जाम्पलर से डिलीट नहीं हुआ है, तो आपको दिक्कत आएगी। फिर आप बोलोगे ये तो किया ही नहीं हुआ, ऐसा कैसे होगा, वो क्या होगा। तो अगर आप ये नहीं भी करते हो और ये तीन चीजें करते हो तो आप हंड्रेड परसेंट भी मार्क्स ला सकते हो एग्जाम के अंदर। डिपेंड कि आपको क्या करना है, सेल्फ डिसिप्लिन में रहना है और रेगुलर सेल्फ स्टडी करनी बहुत जरूरी है। अगर आप सेल्फ स्टडी नहीं करोगे, मुझे पता है आप स्कूल जा रहे हो, आपके पास टाइम कम है, मैं ये नहीं कह रहा छह घंटे पढ़ो, दस घंटे पढ़ो, आठ घंटे पढ़ो, सेल्फ स्टडी के लिए टू आवर्स तो निकाल सकते हो। सब सब्जेक्ट जो भी आप physics, chemistry, maths, accounts, economics और मैथ्स, कोई भी तीन सब्जेक्ट्स को रेगुलर पढ़ो, चाहे फोर्टी फोर्टी फाइव मिनट्स पढ़ो, चाहे फोर्टी मिनट्स पढ़ो, टाइम तो निकालना पड़ेगा आपको, ठीक है। देर रात अच्छा लगता है तब पढ़ लो, सुबह जल्दी तब पढ़ लो। तो सेल्फ स्टडी जब आप करेंगे तो सेल्फ स्टडी से आपको क्या होगी, आपकी रिवीजन। सौ बात की एक बात, आपने छह चैप्टर खत्म कर लिए, छह चैप्टर खत्म कर लिए, सात कर लिए, आठ कर लिए, अगर आप रिवाइज नहीं कर रहे ना तो मान लेना आपका सिलेबस आज भी आप जीरो पे हो। क्योंकि जब आप सात चैप्टर कर चुके होगे ना, पहला चैप्टर अपने आप जीरो हो चुका होगा आपका, क्योंकि चार महीने हो गए आपने उसको रिवाइज ही नहीं किया, आपने उसको पढ़ा ही नहीं, तो जितनी छोटी छोटी कॉन्सेप्शनल बातें होती है वो आप भूलने लग जाते हो, और जब वो भूलते हो तो आप जीरो पे आ जाते हो। तो सेल्फ स्टडी किसके लिए करनी है? सेल्फ स्टडी करनी है रिवीजन के लिए। जो करंट में चल रहा है, ट्यूशन में चल रहा है, वो तो आप कर ही रहे हो, उसका होमवर्क तो करोगे, लेकिन सेल्फ स्टडी में आप रिवीजन आदत डालो, पुराने चैप्टर्स को उठाओ, एक एक एनसीईआरटी के क्वेश्चंस अगर कर रखी है तो इंपॉर्टेंट जितने भी, अगर एनसीईआरटी में मान के चला आपके पास आ, हर एक्सरसाइज में पंद्रह क्वेश्चन है तो उसमें से आठ क्वेश्चन सेलेक्ट कर लो, पचास परसेंट उसको रिवाइज करो।
इससे आपका कॉन्फिडेंस बढ़ता रहेगा। रिवीजन पिछला रिवाइज नया कर रहे हो तो सिलेबस बिल्कुल साथ साथ चलेगा, बैकलॉग नहीं होगी तो आपके मार्क्स भी बढ़ते जाएंगे, घटेंगे नहीं। ठीक है बेटा, अब कमेंट में मुझे बता देना कोई भी और प्रॉब्लम आ रही है तो मुझे बता देना, और लगता है कि नहीं सर और भी कोई सोल्यूशन हो सकता था वो भी मुझे बता देना, ताकि मैं आने वाली वीडियोस में बाकी बच्चों के साथ भी शेयर कर सकूं। ठीक है, वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर भी कर दें। चलिए मिलते हैं बेटा नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.